तो उसका चैट का सारा बैकअप आपके ईमेल पे आ जाएगा।
तो दोस्तों, एक क्वेश्चन जो यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है अभी के टाइम पे, वो है कि अपने WhatsApp पे डिलीट मैसेज को रिकवर कैसे करें। मतलब जो मैसेज हमने किया है अपने निब्बे निब्बी के साथ, या फिर हो सकता है कि कुछ ऐसा हो जो ज़रूरी है हमें और WhatsApp पे गलती से या जानबूझ के ही डिलीट हो गया, बाद में हमें याद आता है कि उसे हमें नहीं डिलीट करना था। तो ऐसे में हम अपने WhatsApp के सारे मैसेज को रिकवर कैसे करें। मैं एक दो मैसेज का बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप WhatsApp पे टैप करते हैं और वहाँ पे जितने सारे चैट होते हैं वो सारे के सारे रिकवर हो जाएंगे, इंक्लूड मीडिया भी। मतलब आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। अगर आपका WhatsApp कोई डिलीट कर देता है या आप खुद कर देते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। आप अपना पाँच साल पुराना मैसेज भी रिकवर कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो बिना टाइम को वेस्ट करते हुए आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हम चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और मैं आपको बताता हूँ एकदम आसान तरीका जिससे आप अपने WhatsApp मैसेज को रिकवर कर सकते हैं। पाँच साल पहले भी डिलीट हुआ है तो भी वो आपका आ जाएगा WhatsApp में। तो चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हम आ गए हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और हमें अपने WhatsApp के मैसेज को डिलीट होने से बचाने के लिए सबसे पहले एक काम करना है कि उसे बैकअप स्टार्ट करना है। तो बैकअप स्टार्ट कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको अपना WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से ऑप्शन चूज करना है दूसरा वाला जो है चैट। यहाँ पे नीचे आपको मिल जाएगा चैट बैकअप, तो इसे आपको चैट बैकअप पे क्लिक करना है। और अभी अगर आपके पास जो मैसेज है वो आप अगर डिलीट नहीं होने देना चाहते तो जस्ट यहाँ पे बैकअप कर दीजिए और ये बैकअप होने लगेगा। ठीक है, आपको करना ये है कि आप तो डेली डेली ये कर नहीं सकते हैं, तो आपको यहाँ पे कर देना है बैकअप टू गूगल ड्राइव। इसे नेवर मैंने सेट किया क्योंकि मुझे नहीं चाहिए होता है। आप यहाँ डेली पे इसे सेट कर दीजिए और आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना होगा, जो भी ईमेल एड्रेस पे आप अपना भी डाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ डेली पे क्लिक कर देना है और इसे बैकअप यूजिंग सेल्यूलर इस पे आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि अगर ये क्लिक नहीं रहेगा तो सिर्फ वाईफाई से ही बैकअप होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकअप पे टैप करने पे यहाँ पे ये बैकअप होना स्टार्ट हो गया है और ये छः सौ बयासी एम बी का है। यहाँ पे थोड़ा सा नोटिफिकेशन देता है, लेकिन डेली डेली का अगर आप करेंगे तो ये कुछ सेकेंड के लिए ही देता है, तो उतना कोई ध्यान देता नहीं है और आपको परेशानी कोई भी होगी नहीं। तो ऐसे आप इसे बैकअप कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।